अब इस बीन इतु और आप सब देख रहे हो रॉबिन इतु व्लॉग्स तो अभी सुबह के 8 बजी है और मैं बिस्तर वगर उठाने जारी हूँ अब बरामड़ा जब बना था ना किचिन के अंदर फैन लगा लिया था लेकिन इधर लीविंग रूम में फैन नहीं लगा रहे है अबी लगा लेंगे लेकिन लोक्डाउन के चकर में लगाने ही पाए और रूम में पंका था वह चलते ही पता नहीं कैसे बंद हो गया तो आप लोगों को बता देती हुं कि हम लोग डॉण में किस तरह से अपना जीवन यापन कर रहे है तो चलिए विस तरह उठाते हूं आपको दिखाती हूं तो यह देखिया यहाँ पर इस तरह से हम लोगों को सोना पढ़ रहा है क्योंकि रूम में पंकार नहीं और गर्मी त पढ़ रही है तो रात में इस तरह से सोना पड़ता है तो चलिया इनको इठालेते हुँ और किलिण वगिर हाट कर लेते हुँ जाड़ पोचा कर लेते हुँ बाकी सब जगे मैंने कर लिया है पस यहाँ से थोड़ा सा करना है क्यांग? हाँ आँ देली दो अटाई आई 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 गुद्मॉर्णिंग भी खारा चैन? फिर काई चैन? मम्मी ने खाना मना ने दिया इसको खाना मना ने देती है मम्मी इसलिए चैन खाता है आँ ने ने आज आलो उबाल रही हूँ आलो की पराठी बनाएंगे मंचु खाएगा? जे पालत है बीटा जे ना इसके आपन्भब बनाएंगे पकोड़े पालत के पकोड़े प्यास जालके और आलो की पराठी खाएगा ना मन्चु का मैंचु पड़े एक कडी एक पपूदी अच्छा लगता है मैं अच्छी लगतियो पर चमाहे सब को आसो, बươngत मॉद्मोद आँ जै मत की कैसे हो आपसा? आपसा पंड करिया हो क्या कर रहे हो? उंहो आपने क्या बनाया खाने को? आपने क्या नाया । मैंको नी दिया आज नाश्ति में मैं बना रही हूं बेसन, प्याज, आलू और पालक के पकोड़े, तो इन सब को मिक्स करके और फिप पकोड़े बनाऊंगी, तो मैं यहां पर मैं प्याज कट रहे हूं थालू यहां जौ रहे खितागे हूं को तो इन सब करके तो यहां है एकपोड़े वो सिरा यहां होको थक्रूबेस. सोिए तो मैंने भाल कट जल लै है यहां पर में मसाले दालरी हूं मसाले के अंदर में डाल harshर्ड हमें डालो भी दालूगी अपड़िय श्याइज माझस से अज्वाइ डालूंगी थोड़ा 성े को आप गाल नामक और मॽझे में तो पहले बहोग के लिए बिना प्याज के प्याज के तलूँ थोड़े से 8-10 उसके बात में बाकी के प्याज डालूँगी तो यहां पर मैंने यह सब मिक्स कर लिया है उसके लिए मैं बेसं डाल रही हूं और इन से पूछते जा रही हूं कि आप पकोडे के अंदर ना अलू औलबाओगी क्या कि उनकों ना बिल्कुल पसंद किसी भी सबची में मलब इनको फदा नहीं क्या होगा कि aún टालू या नहीं डालू तो तो ये अना मेरा गोल भी तयार होगा है तो इन्होंने अनलू नेका कि आ लू टाल देना तो मैं अब जो है Sकना अलू भी डालूगी ले प्याज एटनी करूंगे प्याज में तवैट करूंगे एक बर पहले में बगवान किया एक गन उतालू फिर उसके बाद में प्याज में प्याज में तवैट कर दो एक बाद कर दो हुआ है कर दो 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 कि अधियर नहीं बनाई है क्योंकि यह तो यह लोग दूद्से खाएंगे ना चाय बना दूँगी तो चाय से खा लेंगी और यहां पर मैं बगवान जी को दूद के साथ में पकोड़े का बोग लगा के आ रही हूं तो बोग की मैं रखके आ गई हूं मंदीर के अंदर और यहां पर मैंने प्यास डाल दिया है बाकी की घोल के अंदर और उसको अच्छे से कोलने के बाद में और पकोड़े तलना स्टार्ट कर दूँगी क्योंकि यह आ गए हैं और बैठे हैं इंतजार देख रहें कि कब लेकर आएगी लेजिए तयार हैं गर्मा गरम पकोड़े आईए आप लोग भी खाईए और बताईए कि कैसे बने हैं और मैं इन दोनों बच्चों को दिखाती हूं कि इन दोनों को कैसे मस्ती चड़ी है और यह किस तरह से बिस्तर ख़राब करते हैं मेरे यह किचिन से पंखा उतारने में लगे हुए हैं यहाँ पर और अब इसको रूम में लगाएंगे तो ये देखिए फाइनली किचिन से हट करके ये पंखा यहाँ पर लग गया है और अब किचिन में नहीं सोना पड़ेगा थैंक गोड अब रूम में सोएंगे अराम से बैड के उपर तो ये फाइदा होता है एक मेकेनिक से शादी करने का अभी मैं बना रही हूँ जो मैंने पकोडी बनाई थी ना उसकी सब्जी उना रही हूँ और मैंने सब्जी उनाई थी उससे पहले मैंने ये पापड बगेरा तल लिया है यहाँ पर जो होली पर आई थी ना वाले पापड है शाम की ताइम में चाय के साथ में खाने की कामा ज को तो अब कि दो आपने लोगे में ना की उचाहिए भी दो कि न अब को कि अब अब को जो कि आप एक तो देखे यहां पर जो प्यास थी मेरी वो ढूंगा है और थोड़ी बहुत था अब जाएगी तो मसालो के अंदर मैं डालेंगी है फारदी पाउ। हे एक क्बम करणा मृषरता है। ऑंप सांच होते हैं, तो या डान मेरे स्वक्त्य पाउड़ा करें, या पहने लान में का पाउर ही. तो पानी थोड़ा से डालेंगे क्योंकि जो पकोड़ी आ है वो पानी को एबसर्ब करेंगे और थोड़ा यह खदगेगा भी मतलब की थोड़ा सा बोईल भी होगा तो यहां पर मैंने कानी भी डाल दिया है और बस अब इसको कूकोने देंगे इसमें बोल आने देंगे नमक डाल देंगे थोड़ा सा भी लाए अर्भार पाफ़ड़ना थे लंबे वाले है यह इना इसके नीचर थे बड़े है तो इजी हो गए है अज इसको पस फेना हमेर ड़क करके तो फाइनली हमारा जो खाना है वो तयार हो गया है मैंने इनके लिए थाली लगाती है रोट्या सिग गई है यहाँ पर मैंने सलाथ काट ली है सबजी मैंने कटोरी में डाल ली है पापड़ तले दे वो भी रख दी है नमक में ले करी जाती हूँ उनको नमक तो चाहिए चाहिए होता है काला नमक खाना वगेरा हम लोगों का हो गया है और बटन भी मैंने माजले है और बस अब इस वीडियो को मैं यहीं पर याइन करना चाहूंगी लेकिन जाते जाते एक कमेंट है जिसका मैं रिप्लाइ करना चाहूंगी कि उनने अपने कमेंट में लिखा है दी हमें आपके व्लोक्स काफिया लगते है क्योंकि आपके लाफिय बिल्कुल हमाई जैसी है सिंपल सी लेकिन कुछ लोग है जो कम्पेर करने लगाते है तो देखिए सिंपल होना और एजी होना दोनों बातों में बहुत अंतर होता है कैसे मैं समझाती हूँ हम यह सोचते हैं कि हम सुबह जल्दी उठेंगे कितनी सिंपल सी बात है सुबह जल्दी तो उठना है लेकिन एजी नहीं है सोच कर देखिए हम हमेशा सोचते हैं कितनी सिंपल सी बात है लेकिन एजी नहीं है लापाते हैं खापाते हैं नहीं खापाते हैं सिंपल सी बात हैं लेकिन एजी नहीं जो चीज़े सिंपल होती है न वो कभी एजी नहीं होती है अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ एकदम सिंपल सी है और कुछ भी नहीं है तो ये ध्यान रखिए कि आपकी लाइफ सिंपल जरूर है लेकि एजी नहीं है क्योंकि जो सिंपल लाइफ जीत है जरा जी के दिखाएं कि Simple Life जीना कितना मुश्किल होता है राम जी ने अगर अपनी Simple Life जी थी ना तो उनके लिए वो कितना difficult था वो वही जानते हैं और आप भी अगर वो देख रहे हैं राम तो आपको खुद को भी पता चलेगा ऐसे ही बात रही कि Compare करने की तो देखिए Compare तो किसी का नहीं हो सकता बगवाने सब को अलग अलग बनाया और बात रही Compare की तो Please Don't Compare Yourself With Other अपनी आपको किसी और से Compare कभी भी मत कीजिए देखिए मैं आपको एक एक एकजम्पल देती हूँ मुझे बहुत ही बढ़ी एकजम्पल लगता है जहां पर भी मैंने एकजम्पल सुना है या पढ़ा है या देखा है तो मुझे एकजम्पल काफी अच्छा लगा था कि मेरे पास एक सोका नोट है ठीक है? मैं बहुत सोका नोट अगर आपको दिनू तो आप ले लोगे? ले लोगे ना? अगर मैं उसको फोल्ड कर दू तो आप उस सोकी नोट को ले लोगे ना? ले लोगे अगर मैं उसी सोकी नोट को यूँ कर दू एक ऐसे मुट्थी में यूँ कर दू तो आप उस सोकी नोट को ले लोगे? ले लोगे ना? अगर मैं उस सो की नोट को मिट्टी के अंदर नए से अगर दूँ और फिर ज़ाड कर दो अब ले लोगे लोगे ना कूम मतं कम नहीं होई आप काम नहीं हो सकती आप जो हैं सो है् n हग आप अपनी कीमत को कम मत on अब इस एक्जाम्बल को अपने उपर लीजिए यह सोका नॉट आप हैं आपकी कीमत कभी कम नहीं हो सकती है और जो मैं यह सब करम कर लेगी ना कर दो आपकी मट्टी में डालना यह सब आपके हीटर्स हैं और जो मैं आपको दे रहे दी और अपनी रहे दी यह होते हैं हमारे अघी शौ दरा करते हैं हमारे तो आप यह सोका नॉट आंप कभी अपने अप कर ना कीजिए किसी से भी किसी से कंपर ना अची बात प्रिच अगर हम सब तकि कहा हिए ना तो सबसे पहला सुद्र यह होता है कि हमें किसी के साथ में नहीं करनी चाहिए एक और एक rainbow सेपको स लमक से चाय बन जाएगी या भी आप रोटी के लिए आटा लगा रहे हैं तो चीनी से आटा लग जाएगा नहीं लगेगा ना अपने कुटिया और हाथी काहनी नहीं सुनी कि एक कुटिया होती हो एक हाथीनी होती हैं दोनों दोस्त होती हैं और दोनों एक साथी हैं और एक साथी प्रेगेंट हो जाती हैं तो दोनों खुश हो जाती हैं तो कुटिया के एना दो साल के अंदर बीस या पाइस बच्चे हो के अधिया अगर में आप सफर्णन रहे हैं तो आपकी हुआ Angie को चार्थ रहे हैं। रहें जाने हड़े आपके पास हाथी का बुचा है या लिए आप Anyway मोठी ज़ये और मोठीबुत रही है मोटिवेटेड रहना और करते रहना अपने आपको रखना मोटिवेटेड बहुत मुश्किल होता है लेकिन अगर आप अपने जीवन में डिसिप्लेन लियाते हैं तो आपको मोटिवेशन की भी जोड़त नहीं है उस डिसिप्लेन के अप चलते रहें आप अपने आप तो आपको कोई भी सपर होने से रोक नहीं पाएगा किसी भी मोटिवेशन के जोट नहीं पड़ेगी तो मोटिवेशन से भी ज्यादा इंपोर्टेंट होता है दिसिप्लेंग में रहना तो चलिए इन्हीं दोर्ट के साथ में मैं इस वीडियो को यह पर हैंड करना चाहते हूं अगर आया है तो प्लीज यह से लाइक कर दीजिएगा कोई भी कमेंट और कोई भी सचेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स के तरू मुझे कर सकते हैं और प्लीज में इन्स्टाग्राम पर भी फोलो कर दीजिएगा मिलती हूं नेक्स वीडियो में तिल दैंबावाए मुझे आवाता देए